आज पूरे भारत में सिख्षित बेरोजगारों की संख्या में इदाफा होता जा रहा है। जिससे युवा वर्ग तो परिशान है ही, साथ ही पालकों के माथई पर भी चिंता की लकीरें उत्पन हो चली है। एक तो आज पढ़ाई का खर्च इतना है कि इसे वहन करने के लिए कर्ज लेना पड़ रहा है। और उसके बाद कर्ज की वापसी करना इसलिए मुश्किल हो रहा है कि पढ़ाई पूरी करने के बाद भी युवाओ को रोजगार नहीं मिल पा रहा है। हमने इन परिशानियों के पीछे की वज़ा युवाओ से जानना चाहा तो युवाओ ने एक लाइन में साफ किया कि सिक्षा प्रणाली में बदलाओ की जरूरत है। देखिए आज की विफल साबित होती हुई सिक्षा प्रणाली पर युवाओ की प्रतिक्रिया। नमस्कार दोस्तों आज हमारे साथ कुछ युवाओ मौजूद है जिन्हें आज की सिक्षा प्रणाली से कुछ रिकायते हैं। हमने भी अमोमन देखा है यह चीज की आज सिक्षीत बेरोजगारों की संख्या बढ़ती जा रही है। और आज का युवा रोजगार पाने में असक्षम है, अक्षम है। उसके एवज में वो सरकार से बेरोजगारी भक्ता मांगता है। कहां चूख हो रही है, क्या कमिया है, हम जानने का प्रयास करते हैं इन युवाओं से जो आज हमारे साथ मौजूद है। आपका नाम बताए ले। दोस्तो नमश्कार, मेरा नाम राखी बंडारी है और मैं सेकेंड यर जर्मिलिजम की स्टूडेंट हूँ। रखी जी, आज के दौर में, क्या आप आश्वस्त है कि आप जो कोर्स कर लही है, जो पढ़ाई पढ़ लही है, आपको यह पढ़ाई खत्म करने के बाद आपका केरियर निश्चीत हो पाएगा, सुनिश्चीत हो पाएगा, एक रोजगार बिल पाएगा। जी, नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं हूँ, सर, इसका रीजन यह है कि आज अगर बच्चे पढ़तो रहे हैं, लेकिन आगे सरकारों को क्या चीज़े प्रोवाइद कर आ रही है, या एक अच्छा प्लाइटफॉर्म है उस बच्चे को पढ़ने के लिए जितनी की उसमें डि जा रही है, और जो निजी करन हो रहे हैं, वो भी बहुत बड़ी जिपमेदारी है, तो क्या मानना है आपका की, और क्या इसमें पढ़ाई में जुड़ना चाहिए, जिससे आप अपने रोजगार को लेकर, अपने करियर को लेकर आश्रा सोब सब्सक्राइब, सबसे पहले है, उसको किताबी ग्यान तो है, लेकिन क्या उसको फील एक्स्पिरियंस है, क्या उसके अंदर स्किल्स है, कि अगर वो मार्केट में जा रहा है, क्या वो लोगों को फेस कर पा रहा है, ये चीज उस बच्चे को सीखने की जरूरत है, और जरूरत है वो उस बच्चे को भी लेकिन सिखाने वाला कोई नहीं है, उस चीज को बताने वाला कोई नहीं है, एक मार्क दर्शन देने वाला कोई नहीं है, तो सबसे पहले तो एक अच्छी योनिवरसिटी जो इंस्ट्यूशन है, उनके टीचर्स को ये समझने की ज़रत है कि हमें अपने बच्चों के अंदर ये चीज़ें डालनी है और सर बात रही प्राइवेटाइजेशन की तो सर प्राइवेटाइजेशन होना भी चाहिए क्योंकि आज जो एक अच्छा एक्स्पोजर चाहिए होता है वो बच्चों को सरकार से जादा ना प्राइवेट कमपनीज दे रहें तो ये बहुत अच्छ कि टेक्निकल कॉलिफिकेशन भी दी जाए जिससे आज का युवा आश्वस्त हो सके कि वो अपना केरियर बना सकता है और उसे रोज़कार में सकता है हमेरे साथ कुछ और लोग है उनसे भी हम बात करेंगे आप कराएंगे मेरे नाम रिशा सुकला है और मैं अभी सिविल सर करेंगे इनका मतलब यह है कि academic qualification से अलग हट करके इन्होंने खुद यह रास्ता चुना है लेकिन इसके लिए इन्हें ट्रेनी करनी पड़ रही है आप से जाना चाहूंगा जो आप सिविल सर्विसेस की ट्रेनी कर रही है क्या गवर्मेंट इसको दे रही है आप प्राइव है तो मतलब कहीं ननी जो शरकारी पढ़ाई है जो सिष्टा की भरढई ए उसमें कमी है लिए दोस्तों इंका भी मानना है कि अधे सुधारने की जरूरात है किस प्रकार से शुधारा जाए आठ और दूर तो आ चाहें हम उन से भी जानना चाहें है आप तर नाम चाहि questa अर जो आप पढ़ाई पढ़ रही है, क्या आप इस चीज को लेके सिक्योर है कि आपकी पढ़ाई के बाद आपका करियर बन जाएगा, आपको जौब मिल जाएगी। सर लाइफ भी में कॉलेज कंप्लेट करने के बाद में यह शुरू कर दूंगी। एक इस चीज की शूर्टी है कि हाँ में को डिगरी मिल जाएगी। मैं कि भी जल्दी चाहिए। यह शुर्टी नहीं है कि हाँ मैं इस बेस पर नौकरी मिल जाएगी। मतलब एक पीज्यम्सी का कोर्स आपको ऐसा दिखा जिसमें कुछ संभावनाय है जो नौकरी की। लेकिन अभी भी आजवस्ता नहीं है कि नॉक्रीग हो जाएगी च्यू आपने जनलिजम को चुना जनलिजम में कुछ सुरू से ही पसंद रहा है मैं स्पीर्ड में आना ही चाहती थी बट जैसे कि आपको भी पता हुआ हुआ हमारी ज्यादा बढ़ गई है इतना मतलब तबा डेशा है वी क्ली त्राय करने हिए थी कि पहलेशण में वीन Feels चाहते बढ़ जाहते है वी सेब आना चाहते है कि अनलेज आना चाहते हैं को गविश्ताच नहींत न के भी अनलेज है पूरी तरह से कबिल बता रहे हैं जो एक मन में एक डर है तो कि फ्रिडर का ओलेज जो साइब कोई Marchal की वजह से बोले या इस पढ़ाई वह neighborhood शिक्षा की शिछओ की कमी है और वी लोग है हमारे साथ करो दित हम पर शिक्षित बेह चूरों को गूंगते देखा है और उन्हें देख करके उन्हें डर लगता है कि उनका क्या होगा, सिख्षाग रहन कर रहे हैं, पुछते हैं कि किस तरगा डर है, जी आपका नाम अब है कुनम भार्टी, बैटी भी एजेंसी कर रहे हैं कुनम जी, आप भी पढ़ाई लिखाई कर रही हैं, इसके पहले भी बहुत सारे लोग पढ़ लिख करके आज वेरोज़गार है, उन्हें देख करके आपको क्या मैसूद है जो डिग्रियां आप राप करेंगी, उसे पूरा कागस मानती है या वो किसी काम भी होगी तो क्या चाहती है, जो प्रणाली है, देश की, प्रदेश की, क्या बदलाव चाहती है, क्या बदलाव होना चाहिए, इससे आप अपने करियर को लेकर कैश्वस हो सब्सक्राइब शिस्टम चैंज करना चाहिए, सबसे पहले है, सभी ने कहा कि स्किल बहुत इपॉर्टेंट है, और फिल्ट नॉलेज होना चाहिए तो वो चीज़े भी चींज़ें कि सही तरिके से फिल्ट नॉलेज दिया जाय, कही नकर एक एक्ट्रा क्लास है, उनके स्किल के लिए जो इनका भी कहना है skill development, सरकारे कोई भी हो, सबसे पहले अपने विध्यार्थियों का, अपने students का रुझान देखें कि पढ़ाई के साथ साथ किस छेत्र में उनका रुझान है और सिक्षा परडाली में बदलाव आज के परिवेश में बहुत ही महत्वकुन होता जा रहा है क्योंकि इसके बगैर अगर ये बदलाव नहीं होते हैं तो जिस तरह से आज सौ में से असी युवा बेरोजगार होकर के सरगार की तरफ टक-टकी लगाए बैटे हैं या तो हमें रोजगार दीए या फिर बेरोजगारी भत्ता दीए तो क्या ये युवा सिर्फ बेरोजगारी भत्ता पाने के लिए अपने सिक्षा को बढ़ा रहे हैं सिक्षा ग्रहन कर रहे हैं क्या इसके प्रती किसी भी सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती है श्यालो श्यालो